Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज आप सबके साथ एडेनियम के पौधे को शेयर करने वाले हैं। कैसे आप एडेनियम के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं, वो कौन सा फर्टिलाइज़र है जिसको देने के बाद आपके एडेनियम के पौधे में ढेरों फूल आएगा, कैसे आप अपने एडेनियम के पौधे की देखभाल करें कि आपका पौधा ख़राब नहीं हो, उसका कोटेक्स जल्दी से जल्दी मोटा और बड़ा हो जाए, कौन सा वो तरीका है जिससे आप अपने एडेनियम के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आपका एडेनियम का पौधा चाहे डबल फ्लावर वाला हो चाहे सिंगल वाला हो, सभी में एक ही खाद देनी है और केयर भी हमको दोनों तरीके के पौधों की एक ही तरीके से करनी है। एडेनियम का पौधा एक ऐसा पौधा है जो बहुत ही कम पानी में चलने वाला पौधा है, इसीलिए इसको रेगिस्तान का गुलाब कहा जाता है। ये पौधा एक ऐसा पौधा है जिसमें अगर आप 15-20 दिनों तक भी पानी ना दें तो ये पौधा ख़राब नहीं होगा, क्योंकि जो इसका ये कोटेक्स होता है इसमें बहुत सारा पानी भरा होता है और जब पानी आप नहीं देते हैं तो पौधा इसी पानी से धीरे-धीरे काम चलाता है। लेकिन जब पानी आप बहुत दिनों तक नहीं देते तो जो इसका कोटेक्स है वो सिकुड़ जाता है और आप इसको जब छू के देखेंगे तो लगेगा कि आपका पौधा ख़राब हो गया है। लेकिन अगर पानी की कमी की वजह से आपका पौधा सिकुड़ गया है, इसका कोटेक्स, जैसे ही आप पानी देते हैं आपका कोटेक्स एकदम से बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन अगर इसमें पानी की अधिकता हो जाती है तब आपका ये कोटेक्स बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और आप इसको संभाल नहीं पाएंगे। तो इसके लिए इस चीज़ का ध्यान रखना है, अगर लगातार बारिश हो रही है आपके यहाँ तो इसकी जो आपने मिट्टी तैयार की है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए, पानी इसमें बिल्कुल भी रुके नहीं। और इसके साथ ही साथ ड्रेनेज होल हमेशा चेक करते रहें बरसात में कि पानी नीचे से निकल रहा है या नहीं, वरना आपका अच्छा खासा एडेनियम का पौधा खराब हो जाएगा पानी की अधिकता की वजह से। इसलिए एडेनियम के पौधे को पानी की अधिकता से ही खराब होता है, कमी से कभी भी खराब नहीं होता। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए। दूसरा, इसकी जो आप मिट्टी तैयार करते हैं उस मिट्टी में हमेशा नीचे जब भी आप कंक्रीट ही इसमें रखें, मोरंग डालें और इसकी मिट्टी हमेशा इस तरीके से सूखी हो तब इस पौधे को आप पानी दीजिए। अगर गीली मिट्टी है तो कभी भी आपको एडेनियम के पौधे में पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है। गुड़ाई भी कभी-कभी करते रहें जिससे कि इसकी जो जड़ें हैं उनमें नीचे तक ऑक्सीजन पहुंचता रहे।
अगर आप अपने एडेनियम के पौधे के कोटेक्स को मोटा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप महीने डेढ़ महीने के बाद अपने पौधे की मिट्टी से निकाल के थोड़ा सा ऊपर उठा करके रख दीजिए। जब ऊपर उठा करके रखेंगे तो धीरे धीरे आपका ये कोटेक्स जल्दी से मोटा हो जाएगा।
आपका पौधा ख़राब हो रहा है, इसके लिए आपको देखना है, जब आप इसको छू करके देखेंगे तो ये दबेगा और नाखून से खुरच कर जब देखेंगे तो ये ब्राउन कलर का होगा। जैसे हमने इसको खुरचा है तो ये ग्रीन कलर का है, क्योंकि हमारा पौधा ख़राब नहीं हो रहा। और अगर ब्राउन है तो इसका मतलब आपका पौधा ये जो इसकी कोटेक्स है वो गल गया है, ख़राब हो गया है। तो इसको आप बाहर निकालिए और काटिए और काट करके जितना पोर्शन ख़राब हो ब्राउन उतना हटा दीजिए और बाकी को आप लगा दीजिए, आपका पौधा चल जाएगा। अब बात करते हैं अपने पौधे में खाद देने का। हम कहाँ पर गलती करते हैं, हमारे पौधे में लगातार फ्लावरिंग क्यों नहीं होती?
जब भी आप खाद देते हैं तो उसका रिजल्ट तुरंत नहीं आता है,
10-15 दिनों के बाद ही उसका रिजल्ट आपको दिखाई देता है। तो इसलिए जब भी आपके पौधे में फूल खिला हुआ हो उसी समय आप अपने दूसरी बार फूल लेने के लिए अपने पौधे को खाद दे दीजिए। ये जो आप देख रहे हैं, हमारे पौधे में जब फूल खिला हुआ था तभी हमने पिछली बार अपने इस पौधे को फर्टिलाइज़र दिया था। जो फर्टिलाइज़र हमने दिया था उसका कैसा अपडेट है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन हम यहीं पे गलती करते हैं कि अपने पौधे में हमने एक बार खाद दे दी, फूल आ गया और फिर हम उसमें खाद तब देते हैं जब सारा फूल गिर जाता है। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, जब फूल खिला हुआ है उसी समय पर हमें अपने पौधे को खाद देनी है। खाद जब भी आप दें उस समय पर आपको अपने पौधे में फंगस ना लगे, इसके लिए चाहे तो आप फंगिसाइड पाउडर या आपके पास फंगिसाइड नहीं है तो हल्दी का इस्तेमाल ज़रूर करिए मिट्टी में, जिससे आपके पौधे की जो जड़ है वो ख़राब होने का डर नहीं रहता है। और कौन सा फर्टिलाइज़र आज हम देने वाले हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। ये हमारा होममेड फर्टिलाइज़र है, इसको हमने घर पर ही तैयार किया है। कैसे तैयार किया है वो भी बताएंगे। इसको हमें एक कप पानी ले लेना है और उसमें हमें इसकी पाँच सात ढक्कन डाल लेना है। ऐसे ही डाल लीजिए, नापने की ज़रूरत नहीं है, अंदाजे से डाल लीजिए कि इतना पाँच सात ढक्कन के लगभग हो गया। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाएगा। होममेड फर्टिलाइज़र है तो इससे बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं आपके पौधे को होता है। केमिकल फर्टिलाइज़र कम ज़्यादा होने से नुकसान आपके पौधे को रहता है। इस फर्टिलाइज़र में पोटेशियम, फास्फोरस और नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा है। एक कप देना है और महीने में हमें एक बार देना है। मिट्टी जब इस तरीके से पूरी सूखी हो तब हमें अपने पौधे में डालना है ये फर्टिलाइज़र। गीली मिट्टी में कोई भी फर्टिलाइज़र कभी भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि उसका आपके पौधे पर असर नहीं होता है। जब भी आप खाद देते हैं उसका 10-15 दिनों के बाद ही असर आपके पौधे पर होता है। इसलिए महीने भर के बाद अपने पौधे को फर्टिलाइज़र ज़रूर दीजिए, चाहे आपके पौधे में फूल खिला हो लगा हो। ये मत सोचिए कि आपके पौधे में फूल खिला हुआ है तो हमें इस टाइम पर खाद नहीं देनी है। जब आप अपने पौधे में महीने डेढ़ महीने के अंतर पर खाद देते रहते हैं तो आपके पौधे में भर भर कर कलियाँ आती हैं।
पिछले महीने अपने पौधे को जो हमने खाद दी थी उसका आप देख सकते हैं क्या रिजल्ट रहा है। हर ब्रांच पर पाँच सात कली बन कर के आई है और कोई भी ब्रांच ऐसी नहीं है जिसमें कलियाँ बनना शुरू ना हुई हों। तो इसी तरीके से आप महीने महीने भर पर अपने पौधे को खाद देते रहते हैं तो आपके पौधे में लगातार कलियाँ बनती हैं और लगातार फूल खिलता है। हमारी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो फर्टिलाइज़र आज हमने डाला है उसको कैसे तैयार किया है उसको भी अगली वीडियो में बताएंगे और उसका रिजल्ट कैसा रहा वो भी आप सबके साथ शेयर करेंगे।